नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका I S study trick और self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। जी हाँ दोस्तों, आपसे निवेदन करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आज का जो टेस्ट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है M P TET, U P TET, C T T, net exam के लिए, जिनमें भी हिंदी पूछी जाती है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम 20 प्रश्न लेकर के यहाँ पर आए हैं और 20 प्रश्न के माध्यम से हम बहुत ही अच्छे से आपको इस टेस्ट करवाने वाले हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, बहुत अच्छे से पढ़ें और साथ में हम उनसे रिलेटेड जो प्रश्न होंगे वो भी आज बताने का प्रयास यहाँ पर करेंगे। तो दोस्तों निवेदन करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो है बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आप तक इन्फॉर्मेशन नेक्स्ट वीडियो की पहुंच सके। तो आज का जो हमारा पहला वीडियो है वो है जातिवाचक संज्ञा बताएं। आपको जातिवाचक संज्ञा बतानी है, लड़का, सेना, दुख या फिर श्याम। तो चार विकल्प मौजूद हैं, चार में से एक का जो उत्तर हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा, उत्तर होगा इसका लड़का। लड़का क्या हो जाएगा, जातिवाचक। क्यों हो जाएगा, देखो सेना समूहवाचक है, दुख भाववाचक हो जाएगा, श्याम क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक हो जाएगा। तो लड़का मतलब जितने भी लड़के हैं सारे के सारे इसमें आ जाएंगे, तो ये जातिवाचक हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि निम्न में से कौन सा श्रृंगार ग्रंथ है। आपको श्रृंगार ग्रंथ बताना है। यहाँ पर परमाल रासो चार विकल्प आपके सामने मौजूद हैं, पृथ्वीराज रासो, बीसलदेव रासो और चंदनवाला रास। तो चार विकल्प में से एक उत्तर हो जाएगा इसका, कौन सा हो जाएगा, बीसलदेव रासो। ये श्रृंगार ग्रंथ है बीसलदेव रासो और इसकी रचना किसने की है, बीसलदेव की, नरपति नाल ने बीसलदेव की। और परमाल रासो जो कि इसका जो मूल प्रति इसकी जो है नहीं मिली है, इसका एक खंड है आला खंड, इसकी रचयिता कौन है, जगनिक परमाल रासो के। और जो पृथ्वीराज रासो है, ये पृथ्वीराज रासो महाकाव्य है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। इसकी रचयिता कौन है, चंद्रबरदाई जी हैं, है ना। और नेक्स्ट है चंदन वाला रास। तो चंदन वाला रास जो है आदिकाल की ये रचना मानी जाती है और ये आसगु, आसगु कवि द्वारा ये रचित चंदन वाला रास है। तो इस प्रकार से हमने बीसलदेव रासो को पढ़ लिया कि ये श्रृंगार, श्रृंगार ग्रंथ माना जाता है। बाकी ये पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो और चंद जे जो है ये परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो ये वीर, ग्रंथ माने जाते हैं, वीर रस से ओतप्रोत ग्रंथ माने जाते हैं। और चंदन वाला रास ये धार्मिक ग्रंथ है, है ना।
नेक्स्ट देख लें इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा है, आपको पुल्लिंग शब्द बताना है। जी हाँ दोस्तों, पुल्लिंग बताना है तो देह, आचरण, पुस्तक, अकल। अब आप पुल्लिंग कैसे याद देखेंगे तो देह कैसी है, देह कैसी है मतलब स्त्रीलिंग है, आचरण कैसा है, हम इसका विकल्प जो है वाक्य में प्रयोग कर लें तो आचरण कैसा है, अच्छा है, मतलब ये जो सही उत्तर हो जाएगा क्या, बा, आचरण कैसा है, अच्छा है, मतलब ये क्या हो रहा है, ये पुल्लिंग में आ रहा है। पुस्तक कैसी है, स्त्रीलिंग, अक्ल कहाँ गई थी आपकी, ऐसे बोलते ना आप, तो ये स्त्रीलिंग में आ जाएगा। तो इस प्रकार से पुल्लिंग और स्त्रीलिंग देख लेंगे। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसने कबीरदास की भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहा है। आपको पता होगा कि कबीरदास भक्त जो भक्तिकाल है, भक्तिकाल के प्रमुख निर्गुण कवि माने जाते हैं कबीरदास, और इनकी रचना आपको पता ही होगी, बीजक है। और पंचमेल खिचड़ी इनकी भाषा को किसने कहा है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो किसने कहा है आपको बताना है। श्याम सुंदर दास ने कहा है, रामचंद्र शुक्ल ने कहा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है, या सभी ने कहा है। तो ये जो पंचमेल खिचड़ी है ये कहा है श्याम सुंदर दास ने, है ना। रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है, रामचंद्र शुक्ल ने कहा है इनकी भाषा को साधुकड़ी। और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या कहा है, वाणी का डिक्टेटर कहा है कबीरदास को। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, ये चीज़ भी पता चल जाती है आपको। अब बात करें उदयभान चरित। जी हाँ दोस्तों, उदयभान चरित किसकी रचना है, तो चार में से एक का चयन आपको करना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या, इंशाअल्लाह खा। क्या हो जाएगा, इंशाअल्लाह खा। उदयभान चरित किसकी रचना है, इंशाअल्लाह खा। अब आपको पता होगा कि रानी केतकी की कहानी, आपने रानी केतकी की कहानी की तो सुना है, ये इंशाअल्लाह खां की है, लेकिन रानी केतकी की कहानी का जो दूसरा नाम है वो है उदयभान चरित। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। उदयभान चरित जो कि रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम है, इंशाअल्लाह खां की है। और लल्लू लाल जी ने प्रेम सागर, आपको पता ही, खड़ी बोली में इन्होंने एक ग्रंथ लिखा, और सदा सुखलाल ने सुख सागर लिखा खड़ी बोली में, और सदन मिश्र ने नाचिकेतोपाख्यान इन्होंने लिखा है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, ये जो है आधुनिक काल के शुरुआत के ग्रंथ माने जाते हैं और शुरुआत के कवि माने जाते हैं। तो इस प्रकार से आपने यहाँ पर ये इतनी जानकारी आपको मिल जाती है। नेक्स्ट है, ध्वनि संप्रदाय का संबंध किस आचार से है। जी हाँ दोस्तों, अब ध्वनि संप्रदाय की बात करें तो सबसे पहले ध्वनि संप्रदाय का आपको संबंध बताना है चार विकल्प में से। तो ध्वनि संप्रदाय का संबंध किससे है, तो ये है बामन से, ये सॉरी आनंदवर्धन से। आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय से संबंधित है, ये चीज़ तो आपको पता है। अब जब हम कोई अच्छी सी ध्वनि सुन लेते हैं तो क्या होता है, हमें आनंद हो जाता है। जैसे हम कोई म्यूजिक की ध्वनि सुन लें तो हमारे मन में आनंद की अनुभूति हो जाती है, तो आनंदवर्धन क्या हो जाएंगे, ध्वनि संप्रदाय। इसको ऐसे याद भी करते हैं। अब नेक्स्ट देखें कि संकोक दिया है यहाँ पर, तो संकोक अनुमति बात। और जब हम पूजा करने बाद जाते हैं तो क्या बजाते हैं, शंख बजाते हैं, भगवान से अनुमति लेते हैं पूजन करने की। तो अनुमति बात के कौन है, संकोक। औचित्य संप्रदाय के कौन है, क्षेमेंद्र, है ना। तो जब हमारी किसी से लड़ाई हो जाती है तो हम क्या करते हैं कि बोल देते हैं यार कि क्षमा करने में ही औचित्य है, तो औचित्य संप्रदाय के क्षेमेंद्र हो जाएंगे। और बामन जो है वो रीति संप्रदाय, आपको पता होगा जैसे बामन, हम ऐसे हम व्यक्तिगत कोई बात नहीं है, तो बामन पंडित लोगों को बोला जाता है पंडित, वो क्या करवाते, पूजन करवाते, रीति रीति से पूजन करवाते हैं, है ना। तो बामन जो हो जाएंगे वो रीति संप्रदाय के हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ये चीज पता चल जाती है कि शंकुक अनुमतिवाद के, क्षेमेंद्र औचित्यवाद के और आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय के, और बामन जो हैं वो रीति संप्रदाय के हैं। ये चीज आपको याद रखनी है, ये चीज याद पूछी जाती है ये चीज भी। और किसी रचना के लिए अंतिम बार ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो सर्वप्रथम मिला था वो जी शंकर कुरूप को मिला, 1965 में मिला और मलयालम भाषा में इन्हें मिला है जी शंकर कुरूप को। और सबसे पहले जो अंतिम बार मिला है किसी रचना के लिए, फिर उसके बाद साहित्य, संपूर्ण साहित्य के लिए दिया जाने लगा ज्ञानपीठ पुरस्कार, तो वो मिला है महादेवी वर्मा को, यामा के लिए मिला इन्हें 1982 में। उसके बाद से संपूर्ण साहित्य में दिया जाने लगा। और उसके पहले मिला अज्ञेय को 1978 में, कितनी नाव में कितनी बार। और फिर मिला रामधारी सिंह दिनकर को, इनको मिला उर्वशी के लिए 1972 में। और फिर मिला सुमित्रा नंदन पंत को, इनको मिला कब, 1968 में, है ना। सुमित्रा नंदन पंत को काय के लिए, चिदम्बरा के लिए मिला इन्हें, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मार्च 2018 में केदारनाथ सिंह का निधन हो गया। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा कि मार्च 2018 में केदारनाथ सिंह का निधन हो गया। किस तार सप्तक के कवि थे? अब एक करंट का क्वेश्चन है, कोई भी 2018 का जो भी एग्जाम होगा जिससे संबंधित होंगे उसमें ये क्वेश्चन पूछी जाएगी केदारनाथ सिंह से संबंधित, ये तो आपको ध्यान रखना ही है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि मार्च 2018 में केदारनाथ सिंह का निधन हो गया। ये किस तार सप्तक के कवि थे? तो ये तृतीय, ये तृतीय तार सप्तक से संबंधित कवि माने जाते हैं केदारनाथ सिंह। ये चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है कुंडलियां। कुंडलियां के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो कुंडलियां आपको पता होगा कि विषम मात्रिक छंद है। कैसा है ये? विषम मात्रिक छंद माना जाता है कुंडलियां। और इसमें जो मात्राएं होती हैं वो होती हैं कितनी? चौबीस, चौबीस मात्राएं प्रत्येक चरण में, है ना, प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती हैं। अलंकार को वेद का सातवां अंग किसने माना है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है अलंकार को वेद का सातवां अंग। ये चार विकल्प आपके सामने मौजूद हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या? राजशेखर। अलंकार को जो वेद का सातवां अंग माना है वो राजशेखर ने माना है। नेक्स्ट है रीति रात्मा काव्यस्य। तो आपको हमने पहले ही बता दिया है कि रीति संप्रदाय के जो संस्थापक हैं वो कौन हैं? वो हैं बामन। अब रीति रात्मा काव्यस्य कौन कहेगा? बामन ही कहेंगे। तो रीति रात्मा काव्यस्य किसने कहा? बामन ने कहा। ये चीज भी पूछी जाती है, ध्यान रखना। रीति काल को श्रृंगार काल किसने कहा? ये चीज पूछी जाती है। काल विभाजन से संबंधित, नामकरण से संबंधित एक क्वेश्चन है नामकरण से। तो रीति काल को श्रृंगार काल किसने कहा है? चार विकल्प हैं, चार में से एक उत्तर हो जाएगा श्रृंगार काल कहा है मिश्र बंधुओं ने। और आचार्य विश्वनाथ ने क्या कहा है? तो आचार्य विश्वनाथ ने कहा है इसे अलंकृत काल। जी हाँ दोस्तों, अलंकृत, अलंकृत काल किसने कहा है? विश्वनाथ ने। और रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? तो इसे रीतिकाल रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा है। तो ये चीज आपको पता चल जाती है यहाँ पर कि रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल, आचार्य विश्वनाथ ने क्या कहा है इसे अलंकृत काल, मिश्र बंधु ने इसे श्रृंगार काल। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखें ब्रजबुली, ब्रजबुली का क्षेत्र है, तो ब्रजबुली का क्षेत्र कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बंगाल। अब आप यहाँ पर कंफ्यूज हो गए होंगे कि ब्रजबुली, ब्रजबुली ये बंगाल की है ना कि ब्रजभाषा। ब्रजभाषा अलग है और ब्रजबुली अलग है, है ना। अब ब्रजभाषा की बात करें तो ये पश्चिमी हिंदी से, पश्चिमी हिंदी की भाषा मानी जाती है ब्रजभाषा, ठीक है। और ब्रजभाषा में जो है सबसे ज़्यादा कृष्ण काव्य लिखा गया और सूरदास जी ने ब्रजभाषा में अपने काव्यों को सजोया। सूरदास जी प्रमुख माने जाते हैं ब्रजभाषा के और इन्होंने बहुत सारे सूरसागर, साहित्य लहरी आदि इन्होंने रचनाएं की हैं। सूर सारावली, ये चीज़ ब्रजबुली का क्षेत्र, ये चीज़ पूछी गई है परीक्षा में, बार बार पूछी हुई जा रही है, तो ये बंगाल हो जाएगी। नेक्स्ट है सरहपा को हिंदी परंपरा का पहला कवि किसने माना है? तो आपने पता ही होगा कि इनकी सरहपा की एक रचना कौन सी है। सरहपा की एक है दोहा कोश, है ना, दोहा कोश इनकी रचना है। और सरहपा को जो हिंदी परंपरा का प्रथम कवि माना है तो वो माना है किसने? राहुल सांकृत्यायन ने माना है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता चल गई। और उक्ति व्यक्ति प्रकरण, जी हाँ दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये परीक्षा में पूछा जा रहा है बार बार, उक्ति व्यक्ति प्रकरण। तो ये उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसकी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दामोदर पंडित की। अब बात आती है सबसे पहले एक कवि दिए हैं गंग कवि, ये गंग कवि दिए हैं, इनकी एक रचना है चंद छंद वर्णन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है चंद छंद वर्णन गंग कवि की। और ज्योतिरीश्वर ठाकुर, इनकी भी एक आपको पता होगी वर्ण रत्नाकर, वर्ण रत्नाकर किसकी है? ज्योतिरीश्वर ठाकुर की, ये भी पूछी जाती है। जैसे हम बोल देते हैं कि वर्ण, वर्णमाला बोल देते हैं, वर्णमाला को हमें ज्योति में पढ़ना है, काय में? ज्योति के उजाले में वर्णों को पढ़ना है, है ना। और नाभादास की आपको पता ही होगी, नाभादास की एक रचना है भक्तमाल, है ना। हिंदी की प्रथम जीवनी माना जाता है भक्तमाल को, इसमें विभिन्न कवियों के जीवन परिचय दिए गए हैं। तो नाभादास की भक्तमाल है। तो यहाँ से आपको चंद छंद वर्णन गंग कवि, दामोदर पंडित की उक्ति व्यक्ति प्रकरण, ज्योतिरीश्वर ठाकुर की वर्ण रत्नाकर और नाभादास की भक्तमाल, ये चीज़ें पूछी जाती हैं परीक्षाओं में। आधे अधूरे के रचनाकार कौन है ये बताना है आपको। तो आधे अधूरे के रचनाकार कौन हो जाएंगे? मोहन राकेश। और एक चीज़ यहाँ पर महत्वपूर्ण है, शंकर शेष। शंकर शेष एक एल टी ग्रेड में क्वेश्चन आया था, एक और द्रोणाचार्य, एक और द्रोणाचार्य जो है वो भी शंकर शेष की रचना है, एक और द्रोणाचार्य। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, एक और द्रोणाचार्य। नाटक को पंचम वेद की मान्यता किसने दी है? तो नाटक को जो पंचम वेद की मान्यता दी है वो किसने दी है? भरत मुनि ने। ये चीज भी याद रखनी है यहाँ पर, नाटक को पंचम वेद की मान्यता किसने दी है? भरत मुनि ने दी है। नेक्स्ट है गीता गाना गाती है में क्रिया है, आपको बताना है अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक कौन सी क्रिया है। तो अब क्रिया हम कैसे पता करते हैं? सबसे पहले हम क्या लगाएंगे, क्या गाती है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्या गाती है, है ना।
क्या गाती? उत्तर आ गया गाना। उत्तर क्या आ गया? गाना, जो कि क्या है? कर्म है। गाना क्या है? कर्म है। अगर उत्तर में कर्म आता है तो ये क्या होगी? सकर्मक क्रिया होगी, है ना। तो गीता गाना गाती है मतलब ये सकर्मक क्रिया है। और उत्तर नहीं आता तो क्या होता? जैसे गीता गाती है, हम इससे प्रश्न करेंगे क्या गाती है, तो उत्तर नहीं आ रहा है, मतलब ये कैसी हो जाएगी? अकर्मक क्रिया हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको क्या या किसे लगाकर आप क्रिया से क्या करेंगे? प्रश्न करेंगे, उत्तर मिलता है तो सकर्मक, नहीं मिलता है तो अकर्मक, एक ट्रिक हो जाती है। तो अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है अकाल में सारस किसकी रचना है? जी हाँ दोस्तों, अकाल में सारस आपको बतानी है, तो ये चार विकल्प मौजूद हैं, अकाल में सारस बताना है, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा केदारनाथ सिंह का। केदारनाथ सिंह आपको हमने पहले भी बता चुके हैं कि इनका निधन हो गया है मार्च 18 में, और अकाल में सारस जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी रचना है और इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। अकाल में सारस उन्नीस सौ नवासी में अकाल में सारस के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, और केदारनाथ अग्रवाल के लिए भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, सुमित्रा नंदन पंत के लिए भी ए, का है इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला। और कृष्णा सोबती को तो आपको पता ही होगा कि इन्हें 2017 का ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है कृष्णा सोबती को। ये चीज़ ध्यान रखनी है, परीक्षा में पूछी जा सकती है, करंट के क्वेश्चन है। और नेक्स्ट है केदारनाथ सिंह ने कौन से सम्मान को ठुकरा दिया है? तो केदारनाथ सिंह ने कौन से सम्मान को ठुकरा दिया है? चार विकल्प हैं, तो उत्तर हो जाएगा इसका सलाका सम्मान। जी हाँ दोस्तों, सलाका सम्मान को इन्होंने ठुकरा दिया था, लेकिन इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला केदारनाथ सिंह को। किसके लिए? अकाल में सारस के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार 2013 में मिला और इन्हें व्यास सम्मान भी मिला है। तो केदारनाथ सिंह को ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। केदारनाथ सिंह, जितने भी केदारनाथ सिंह से संबंधित क्वेश्चन है उनको याद रखनी है। कोई भी एग्जाम में जब भी पूछा जाएगा तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि केदारनाथ सिंह तृतीय तार सप्तक से संबंधित कवि हैं। इन्हें साहित्य अकादमी मिला, ज्ञानपीठ मिला, व्यास सम्मान मिला और इन्होंने जो है सलाह का सम्मान को भी ठुकरा दिया। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है दोस्तों, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन थे जो हमने आपको बता दिया, कुछ करंट के क्वेश्चन रहे वो भी बता दिए और जो इम्पोर्टेंट हैं वो भी यहाँ पर हमने रखे। ये वीडियो आपको कैसा लगा, नेक्स्ट वीडियो जल्दी लाएंगे। इसके लिए आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा ताकि अन्य लोगों को इसका फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।